हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मैगी के पकौड़े। अगर आपको maggi पसंद होगी तो आपको ये पकौड़े बहुत ही अच्छे लगने वाले हैं। तो चलिए अब हम शुरुआत करते हैं। तो मैगी के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बॉइल्ड maggi ले लिया है। आपके पास अगर maggi पक जाए और ठंडी होने के बाद खाने का मन ना करे तो आप ये रेसिपी ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं पकौड़े। उसके बाद हम उसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च को बारीक चॉप करके लिया है। अब उसमें हम डाल देंगे बारीक चॉप की हुई प्याज, बारीक चॉप की हुई हरी धनिया और अब इसमें हम डाल देंगे चीज़, जो हमारे पकौड़े का टेस्ट और भी बढ़ा देगा। उसके बाद हम डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे हम, एक चम्मच वाइट वाली तिल, जिससे हमारा नाश्ता अच्छा तो दिखेगा ही पर खाने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच काला नमक। नमक हमें ध्यान से डालना है क्योंकि हमने सफ़ेद वाला और maggi में भी नमक जो था वो भी यूज़ किया है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच बेसन और दो चम्मच हम डाल देंगे इसमें कॉर्नफ्लोर, जिससे हमारा नाश्ता एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो सारी चीज़ें हमने यहाँ पे डाल दिए हैं और अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा और ऐसे ही न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। और जब तक हम डो बना रहे हैं तब तक हम ऑयल भी गर्म करने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए हमारा डो बन के रेडी हो चुका है, ऑयल भी गर्म हो चुका है। तो हम एक एक करके सारे अपने पकौड़े डाल देंगे। तो यहाँ पे आप कोई भी शेप दे सकते हैं, मैंने यहाँ पे टिक्की का शेप दिया है। और देखिए हमने सारे पकौड़े डाल दिए हैं। अब कुछ देर ऐसे ही छोड़ देने के बाद हमें दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होने तक पका लेना है। पकौड़े डालते समय हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए और हमें हाई फ्लेम में ही पकौड़ों को तलना है, वरना पकौड़े जो है बहुत ही ऑयली बन जाएंगे। और ये देखिए हमारे पकौड़ों में अच्छा सा कलर आ चुका है और ये अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी के भी सारे बना लेंगे। तो ये देखिए हमने सारे पकौड़े बना लिया है। यहाँ पे मैंने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। आप ग्रीन चटनी या आप ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है बनाने में। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ये रेसिपी, एकदम झटपट बन के रेडी हो जाते हैं। अगर आपको maggi से कुछ नया खाना हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो पूरा वीडियो देखने के लिए thank you friends.